करीब एक महीने पहले इस वीडियो के ISRO ने बॉम्ब ट्वीट किया, जो वियर्डली बॉम्ब हुआ नहीं, लोगों ने इसे seriously लिया नहीं फॉर सम रीजन। बेसिकली उस ट्वीट में उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर के रिव्यू रेडीनेस के बाद ये कंक्लूजन आए कि ISRO एक स्पेस स्टेशन सेटअप करेगी 2035 तक, जो करीब 12 साल है, और एक इंसान को चाँद पे लैंड करेगी 2040 में, जो करीब 17 साल है। और ऑफकोर्स वीनस मार्स मिशन, ये नोन चीजें हैं, एनजीएलवी और थर्ड लॉन्च पैड वगैरह भी थे इंक्लूडेड उसमें। ISRO को इस ट्वीट पे ज्यादा ट्रैक्शन नहीं मिला, बस बीस हजार लाइक कंपेयर टू अगर आप गगनयान का ट्वीट देखो वो इनफ्लाइट अबाउट का, तो उसमें more than thirty thousand likes थे। इवन उनका जो स्वच्छता कैंपेन है उसमें तेरह हजार लाइक्स है। काफी लोग नहीं seriously ले रहे इस अनाउंसमेंट को, काफी लोग बोल रहे हैं कि एक पॉलिटिकल अनाउंसमेंट है, जो भी है। देखो ये अनाउंसमेंट खुद में ही बहुत बड़ा है, क्योंकि आज तक चाँद पे इंसानों को बस अमेरिका ही लैंड कर पाई है। और आज भी अगर आप देखो तो कौन ही ट्राई कर रहा है, एक तो आर्टेमिस प्रोग्राम जो मेनली यूएस प्रोग्राम है अगर आप देखो, क्योंकि उनके ही रॉकेट्स, उनका ही लैंडर, उनका ही मेनली है। ऑफकोर्स पैसे दूसरे देशों से आ रहा होगा, पर लैंडर रॉकेट उनका ही मेन होगा। तो यूएसए एक कंट्री हुआ, फिर चाइना का ऑफिशियल प्रोग्राम है मून लैंडिंग का, human moon landing का, वो भी इस डेकेड एंड तक एम कर रहे हैं। काफी लोग बोलेंगे अभी कि ट्वेंटी फोर्टी क्या ट्वेंटी थर्टी तक नासा होगा, मुझे ऑनेस्टली नहीं लगता है इस डेकेड नासा कर पाएगी human moon landing. बहुत चैलेंजेस है। देखो आप ह्यूमन को जब किसी रॉकेट में डालते हो तो वो प्रॉब्लम एक्सपोनेंशियली डिफिकल्ट हो जाता है। एनीवेज कर भी पाई तो एकदम एंड तक होगा इस डेकेड का, चाइना का भी अर्ली नेक्स्ट डेकेड ही होने वाला है। तो चाइना एक है यूएस, एक है चाइना, और फिर आते हैं हम। तो बेसिकली तीन ही बड़े देश है जो ये अटेम्प्ट करने ट्राई कर रहे हैं। रशिया का भी official human moon landing programme है नहीं, तो ये बहुत बड़ी बात है। तो एक क्वेश्चन, क्या ISRO ये कर सकता है? ऑब्वियसली ये कर सकता है, उन्हें पैसा टाइम पे मिलना चाहिए और सपोर्ट। क्या ये ट्वेंटी फोर्टी में कर सकता है? अब देखो ये ऑफकोर्स बहुत ज्यादा टाइट डेडलाइन है, क्योंकि नंबर ऑफ डेवलपमेंट्स जो इस प्लान को होने करने पड़ेंगे मून लैंडिंग को, वो बहुत सारा इंजीनियरिंग इन्वॉल्व है। बट एनीवेज मैं एक्सप्लेन करूंगा, आप फिर कंक्लूड कर लो खुद, हो सकता है कि नहीं हो सकता है। गोल्स समझ लेते हैं, राइट। पहले दो मेन गोल्स है इसमें, एक है स्पेस स्टेशन और एक है human moon landing. Space station और human moon landing के बीच में थोड़ा ओवरलैप जरूर होगा इंजीनियरिंग वाइज, और उन दोनों का सबसे बड़ा ओवरलैप होगा गगनयान मिशन के साथ, जो हमारा करंट मिशन है इंसानों को स्पेस भेजने का अर्थ ऑर्बिट में, राइट। स्पेस स्टेशन का देखो बहुत सालों से रूमर्स चलते आ रहे हैं, पर कभी वो ऑफिशियल मेंशन नहीं था, मतलब कि है बना रहे करके। वैसे अलग अलग मॉडल्स दिखे हैं इवेंट्स में। मैंने भी एक वीडियो बनाया था एक दो साल पहले शायद कि बेसिक थ्री डी मॉडल बनाया था उसका। अब उस केस में काफी कॉम्प्लिकेटेड डिजाइन था, क्योंकि मल्टीपल मॉड्यूल्स थे, एक इन्फ्लेटेबल मॉड्यूल भी था, काफी बड़े बड़े सोलर पैनल्स, रेडिएटर्स वगैरह। अभी इनिशियली शायद इतने सारे मॉड्यूल्स को लेके ना जाए ISRO, शायद इनिशियली एक सिंगल मॉड्यूल स्टेशन हो जैसे चाइना का था। बट ऑफकोर्स चाइना का जो ह्यूमन प्रोग्राम है, अगर आप स्पेस स्टेशन मॉडल्स भी देखो उनके, तो वो रशियन लाइसेंस स्टफ है, काफी सारा उनका रशियन माल है। आई मुझे नहीं पता ISRO का क्या प्लान है, खुद से इंजीनियर करना या लाइसेंस करना, जो भी है। अगर मॉड्यूल का वेट बिलो टेन टन्स होगा और अर्थ और लो अर्थ ऑर्बिट एम है तो करंट मार्क थ्री ही लॉन्च कर पाएगा, तो वो रॉकेट का टेंशन नहीं है। फेयरिंग में फिट होना चाहिए ऑफकोर्स मॉड्यूल। और ट्वेंटी थर्टी फाइव तक हमारा नेक्स्ट रॉकेट ऑनलाइन आ जाएगा, जो है एनजीएलवी, जो ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन, जब मैंने सोमनाथ सर से बात की थी इंटरव्यू में, तो उन्होंने कहा था कि उनका एम ए ट्वेंटी मतलब पाँच छः साल में रेडी करना उसे।
तो 2027 2028 तक एनजीएलवी होपफुली ऑनलाइन आ जाए तो इसका लॉन्च का टेंशन नहीं है। एनजीएलवी 10 टन जियो ट्रांसफ़र ऑर्बिट में डाल सकता है तो उसका लो अर्थ कैपेबिलिटी तो 20 टन के आसपास होना चाहिए आराम से। इसके लिए देखो स्पेस स्टेशन के लिए दो बड़े इंजीनियरिंग चैलेंजेस है मेरे ओपिनियन में। एक है कि इक्लस सिस्टम और दूसरा है डॉकिंग। इक्लस सिस्टम यानी environment control and life support system ECLSS. ISRO इसे बाहर से खरीदने वाला था गगनयान के लिए, पर सिंस महँगा था उन्होंने डिसाइड किया कि ये खुद से इंजीनियर करेंगे। इक्लस सिस्टम बेसिकली आप समझ लो कि AC with oxygen control type, अगर एकदम सिंपल करूँ तो। बेसिकली सिस्टम पहले तो एनवायरनमेंट कंट्रोल करता है कि कितना ठंडा होगा वगैरह, उसे ठंडा रखना, टेम्परेचर मेंटेन करना। सेकेंडली लाइफ सपोर्ट करना, ऑक्सीजन रेशियो ढंग से मेंशन करना, ढंग से मेंटेन करना अपने कैप्सूल में, उसे अच्छी तरह साइकिल करना, फिर वो स्क्रबर्स वगैरह होता है जो कार्बन डाइऑक्साइड को निकालते हैं, तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है वो। और मैं बहुत बार अपने वीडियोस में कह चुका हूँ, कुछ भी इंजीनियर करना to work is easy, right. ऐसा ऐसा चीज़ इंजीनियर करना जो काम करे वो आसान है, पर ऐसा चीज़ इंजीनियर करना जो कभी फेल ना हो वो एक्सपोनेंशियली डिफिकल्ट हो जाता है। और इक्लस सिस्टम उनमें से है जो कभी फेल हो नहीं सकता, क्योंकि अगर वो हो गया तो एस्ट्रोनॉट्स की जान धोखे में आ जाएगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट इंजीनियरिंग टास्क लिए है वो लोग, और उसके फ्रूट्स मिलेंगे क्योंकि यही इक्लस सिस्टम फिर वो स्केल कर सकते हैं स्पेस स्टेशन के लिए और मून लैंडर के लिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। और सेकेंडली डॉकिंग पे आए तो ISRO ऑलरेडी काम कर रही है स्पेडेक्स मिशन के ऊपर, जो है स्पेस डॉकिंग एक्सपेरिमेंट, जिसमें वो दो सैटेलाइट्स ऊपर भेजेंगे एंड then उनके साथ एक्सपेरिमेंट्स करेंगे डॉकिंग का, जहां वो खुद के साथ डॉक करेंगे अलग अलग ऑर्बिट्स में, अलग अलग इंक्लिनेशंस में, जो भी है। तो मेरे हिसाब से तो स्पेस स्टेशन का 2035 का जो डेडलाइन है वो काफी फिजिबल है, रियलिस्टिक टारगेट लग रहा है उनका। Most of the tech already development में है इसके लिए। अगर सक्सेसिव गवर्नमेंट्स अच्छी तरह फाइनेंशियली फंड करे ISRO को और इस प्रोग्राम को तो वो हो जाएगा। अभी आते हैं मून लैंडिंग के ऊपर, जो सत्रह साल में प्लान्ड है 2040 में। अभी इसका बैकग्राउंड बोलता हूँ आपको, ठीक है। मैंने नोटिस किया, ये सोमनाथ सर के हर इंटरव्यू देखता हूँ, हर ट्वीट्स वगैरह देखते रहता हूँ, एक पैटर्न है। अगर आप देखो सोमनाथ सर काफी वोकल रहे गगनयान की फ्यूचर के बारे में। देखो ओल्ड प्लान क्या था, दो अनक्रूड मिशंस करेंगे और एक क्रूड मिशन करेंगे। देखो अनक्रूड मतलब उसमें इंसान नहीं होगा और क्रूड मतलब इंसान होगा, क्रू क्रू का। मेरे को मैंड अनमैंड वो नई टर्मिनोलॉजी पसंद, क्योंकि हम हाफ द नेशन को एक्सक्लूड कर रहे हैं, राइट। फ्यूचर में हमारे फीमेल फ्रेंड्स भी जाएंगे उस पर, और Gareeb Scientist का एक सिग्निफिकेंट पोर्शन भी, परसेंटेज भी फीमेल्स है, तो मैं ऑफकोर्स उन्हें एक्सक्लूड नहीं करना चाहता हूँ, उन्हें भी रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ। तो उनका प्लान था टू अनक्रूड करना और एक क्रूड करना। टू अनक्रूड में हम बेसिकली टेस्टिंग करेंगे जितना हो सके, नेल करेंगे कोई इश्यूज रहा तो, एंड then crude में फाइनली एस्ट्रोनॉट जाएगा। अभी इस प्रेस रिलीज में एक अपडेट आया कि तीन अनक्रूड होंगे। अभी ISRO बहुत सेफ खेल रहा है उस मिशन को, खेलना भी चाहिए, इंसानों की बात है। पर सोमनाथ सर ने हमेशा कहा है कि आगे क्या, एक क्रूड मिशन कर लिया अपने एस्ट्रोनॉट स्पेस जाके आगे, उसके बाद क्या? लॉन्ग टर्म फ्यूचर क्या है? लॉन्ग टर्म गोल क्या है? बहुत कम देशों के पास क्रूड प्रोग्राम है एस्ट्रोनॉट कॉर्प है। तो जब हम डेवलप करने वाले हमें सस्टेन भी करना पड़ेगा इस प्रोग्राम को। ऑफकोर्स Space station उसका एक नेचुरल एक्सटेंशन हो जाएगा, पर एक लॉन्ग टर्म गोल चाहिए, बड़ा इंजीनियरिंग गोल चाहिए, और वो गोल आई थिंक जब चंद्रयान थ्री सक्सीड हुआ तो सोमनाथ सर ने पुश किया होगा इस गोल के लिए, जो है human moon landing पर देखो, एक चीज क्लियर करना चाहता हूँ, ये क्या पहली बार नहीं है। ये ISRO कोई फ़र्स्ट टाइम नहीं क्लेम कर रहा कि हमारा प्लान है ह्यूमन को चाँद पे लैंड करने का। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पंद्रह साल पहले 2009 में आईआईसी में ये प्रेजेंट हुआ था, ये कॉन्सेप्ट अगर आप देखो तो इसमें बात कर रहे हैं कि वो दो रॉकेट्स इस्तेमाल करेंगे इसके लिए। एक रॉकेट जो है वो मून लैंडर लॉन्च करेगा, उसके साथ एक अर्थ डिपार्टिंग स्टेज होगा प्रोपल्शन मॉडल टाइप और दूसरे रॉकेट में एस्ट्रोनॉट्स लॉन्च होंगे, जिसके साथ क्रू मॉडल होगा, जिसमें वो होंगे, और सर्विस मॉडल होगा। फिर ये दोनों डॉक करेंगे स्पेस में, फिर वो चाँद तक जाएँगे, लैंड करेंगे, ऊपर वापस आएँगे और वापस धरती पे आएँगे। इसके अगर आप देखो तो इससे क्लियर है कि कितना इंजीनियरिंग एफर्ट जाने वाला है। अगर हम इस प्लान को अज्यूम करें कि इंस्टेड ऑफ़ ये रॉकेट्स दो एनजीएलवी लॉन्च होंगे या एनजीएलवी का कोई अपग्रेडेड वेरिएंट, तो ऑफकोर्स अगर नया रॉकेट होने वाला है तो नया रॉकेट का डेवलपमेंट तो लगेगा ही, प्लस लैंडर नया बड़ा लैंडर का डेवलपमेंट लगेगा, नया कैप्सूल लगेगा क्योंकि गगनयान बहुत छोटा है ऐसे चीजों के लिए और उसका रेटेड लाइफ कम है, मतलब वो कितना टाइम एस्ट्रोनॉट्स को जिंदा रख सकता है। तो नया गगनयान कैप्सूल डेवलप करना होगा, उसके साथ उसका नया क्रू मॉड्यूल आएगा, पोटेंशियली नया रॉकेट आएगा। और देखो जैसे मैंने कहा गगनयान के लिए ही उन्होंने तीन अनक्रूड टेस्ट के लिए जा रहे हैं क्योंकि वो सेफ्टी पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते हैं। अगर आप दूसरे देशों को देखो तो वो एक ही अनक्रूड करते हैं यूजली। स्पेसएक्स ने एक किया, स्टारलाइनर में एक किया उन्होंने, नहीं उसमें शायद दो हुए क्योंकि एक में गड़बड़ हुआ। एंड तो हम काफी सेफ बेट ले रहे तीन अनक्रूड करके और एक क्रूड लेके। तो इसमें कितना करेंगे वो, जब वो मून मिशन चंद्रयान जो भी है, चंद्रयान टेन या जो चंद्रयान एट जो भी है, उसके लिए भी वो अनक्रूड करेंगे क्या ऐसे लैंडिंग प्रैक्टिस करने के लिए इंसानों से, इंसानों को भेजने से पहले? तो आप समझो सत्रह साल में बहुत कुछ करना होगा उन्हें चाँद पे लैंड करने के लिए इंसानों को। ये सब मैं लास्ट ईयर स्पेस एक्सपो गया था, स्पेस एक्सपो में उन्होंने एक ओपनिंग स्पीच दी थी, तभी उन्होंने कहा था कि उनको बोला गया है कि जब इंडिया के सौ साल हो ट्वेंटी फोर्टी सेवन में, तभी के लिए कोई आप रोड मैप बना लो। तो मुझे लगता है ऑल्दो ट्वेंटी फोर्टी उन्होंने ऑफिशियली कहा है, वो टारगेट कर रहे होंगे ट्वेंटी फोर्टी सेवन, तो उस केस में शायद फिजिबल हो ये मिशन। बट रिगार्डलेस ये पूरा डिपेंड करेगा, टेक्निकल चैलेंज से ज्यादा पॉलिटिकल चैलेंज बड़ा होगा ये फंड करना उसे, क्योंकि ये सस्ता नहीं होने वाला है बाय एनी चांस। और अगर आप एक और चीज नोटिस करो, ये थोड़ा साइड मतलब साइड काइंड ऑफ हो गया कि ये पंद्रह साल पहले की प्रॉमिस है और अभी हम वापस एक सिमिलर प्रॉमिस कर रहे हैं पंद्रह सोलह सत्रह साल कि हम चाँद पे लैंड करेंगे। पर एक फर्क है कि तभी का ISRO 2009 का ISRO बहुत हाउ पे फोकस करता था। उनका ये नहीं था कि हम इस डेट पे ये करेंगे उस डेट पे वो करेंगे, उनका ये था कि अगर हम ये करेंगे तो कैसे करेंगे, और उन्होंने पूरा डिटेल एक्सप्लेन किया। वही मिसिंग है इस प्रेस रिलीज में और आई थिंक उसी का कारण है कि लोग इसे seriously नहीं ले रहे हैं, डिटेल्स मिसिंग है, राइट। science में कहते हैं कि Extraordinary claims require extraordinary evidence. Engineering में I feel उसे थोड़ा मॉडिफाई करना होगा कि extraordinary claims require extraordinary details, जो डिटेल्स है नहीं इस प्रेस रिलीज में। How missing है, कैसे करोगे, क्या टेस्ट करोगे, कौन सा रॉकेट इस्तेमाल करोगे, कब कौन से टेस्ट होंगे, कितने टेस्ट होंगे, वो सब मिसिंग है। तो वो substance नहीं है उस प्रेस रिलीज में, उसी का थोड़ा बुरा लगता है। I hope हमें हाउ जल्दी मिले, क्योंकि व्हेन में क्या ही मजा है।